ध्यान रखने योग्य घरेलू totke. नंबर एक, जो औरतें मेथी दाना का इस्तेमाल करती हैं वह कभी बीमार नहीं पड़ती। नंबर दो, जो औरतें बूढ़ी नज़र आने लगे वह अनार के रस में दही शामिल करके पी लिया करें, जवान नज़र आने लगती है। नंबर तीन, जो औरतें सुबह खाली पेट खीरे का सेवन करती हैं वह कम बीमार पड़ती हैं। नंबर चार, जो औरतें रोज़ाना सोने से पहले गाय के दूध में सौंफ डालकर पीती हैं उन्हें बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। नंबर पाँच, जो औरतें रात को सोने से पहले गर्म दूध को शहद के साथ मिलाकर पीती हैं उनकी त्वचा हमेशा स्वस्थ रहती है और चेहरे पर झुर्रियाँ नहीं पड़ती। नंबर छः, थकावट महसूस होने लगे तो थोड़ा सा गुड़ खा ले, इससे आपको एनर्जी मिलती है। नंबर सात, जिन महिलाओं को कब्ज की शिकायत है वह पपीते का सेवन ज़्यादा से ज़्यादा करें। नंबर आठ, जिन औरतों की त्वचा रूखी हो वह नाशपाती का सेवन ज़रूर करें। नंबर नौ, जो औरतें बैठकर झाड़ू पोछा लगाती है उन्हें बुढ़ापा जल्दी नहीं आता और कमर दर्द और रीढ़ की हड्डी टेढ़ी नहीं होती। नंबर दस, नाभि में तेल डालने से महिलाओं के चेहरे पर चेहरे और बालों की सुंदरता बढ़ती है। नंबर ग्यारह, जो औरतें नरम और फूली हुई रोटी खाती है तो उनकी पेट और कमर की चर्बी नहीं बढ़ती। नंबर बारह, अगर आपको भी घुटनों में दर्द रहता है तो सुबह सुबह खाली पेट दो से तीन अखरोट का सेवन किया करें, कुछ ही दिनों में आपको काफ़ी आराम मिलेगा। नंबर तेरह, रात को सोने से पहले पेशाब करने से किडनी को कभी नुकसान नहीं होता। नंबर चौदह, जो महिलाएं गर्म दूध में जलेबी खाती है उनकी जवानी हमेशा बरकरार रहती है। नंबर पंद्रह, मासिक धर्म के दौरान महिलाओं को ठंडा पानी का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, ऐसा करने से दर्द बढ़ सकता है। नंबर पंद्रह, जो औरतें अपने चेहरे पर मलाई लगाती है उनकी त्वचा हमेशा स्वस्थ रहती है और चेहरे पर झुर्रियाँ नहीं पड़ती। नंबर सत्रह, जो औरतें लाल बालों को ज़्यादा देर तक तौलियों में लपेट कर रखती है उनके बाल कमज़ोर होने लगते हैं और टूट जाते हैं। नंबर अट्ठारह, जो औरतें चीनी की में चींटियों से परेशान हैं वह चीनी के डिब्बे में लौंग रख देने से चींटियां नहीं आती। नंबर उन्नीस, ज़्यादा बीज वाली सब्जियां और फल खाने से पित्त की पथरी हो जाती है। नंबर बीस, तवे पर थोड़ा सा सरसों का तेल गरम करके उसमें आधा चम्मच हल्दी डालकर भून लें और इसे रुई की मदद से फोड़े फुंसी पर बांध लें। ये उपयोग रोजाना करने से फोड़े फुंसियाँ जल्दी ठीक हो जाते हैं। नंबर इक्कीस, बाईं तरफ करवट लेकर सोने से दिल की बीमारी नहीं होती और नसों की झनझनाहट से बचे रहते हैं और खून अच्छे से दौरा करता है। नंबर बाईस, जो औरतें शाम को छः से सात बजे के वक्त झाड़ू पोछा लगाती है उनके घर में शांति होती है। नंबर तेईस, मसूर की दाल का लेप चेहरे पर लगाने से चेहरे के दाग धब्बे दूर हो जाते हैं और स्किन टाइट और जवान होती है। नंबर चौबीस, दोपहर के वक्त सुस्ती ज़्यादा पड़ने लगती है और शरीर में दर्द सा महसूस होता है, जब तक ना लेट जाए चैन नहीं आता, इसलिए दोपहर को सलाद में खीरा ज़्यादा खाएं, ये सुस्ती को दूर करता है और ताकत बढ़ाता है। नंबर पच्चीस, अगर आपको स्किन पर दांत, खुजली, एलर्जी की दिक्कत हो तो नीम की पत्तियों को पानी में उबालकर उसे गुनगुना करके उसी पानी से नहाएं। आप सिंपल पानी से नहाने के बाद नीम की पत्तियों का पानी अपने शरीर पर डाल लें। इसके अलावा नहाने के कुछ देर बाद शरीर पर नारियल तेल की मालिश करें, इससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। नंबर छब्बीस, अगर रात को सोने के बाद आपकी नींद खुलती है तो आप तुरंत पानी नहीं पीना चाहिए क्योंकि इससे खांसी और जुकाम की समस्या हो सकती है। नंबर सत्ताईस, घर पर तैयार अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट को ज़्यादा समय तक रखने के लिए उसमें एक चम्मच गरम तेल और नमक मिला दें। नंबर अट्ठाईस, रात को सोते समय कान में दो या तीन बूंदे सरसों का तेल की डालें। ऐसा करने से कान में जमा हुआ मैल सुबह तक बाहर आ जाएगा और कान इससे आसानी से साफ हो जाता है। नंबर उनतीस, अगर आपको अक्सर सिर दर्द की समस्या रहती है तो आप अपनी डाइट में पालक का सेवन ना करें। नंबर तीस, रोज़ाना एक अदरक का टुकड़ा चबाने से बहुत सी बीमारियों से बचा जा सकता है। नंबर इकतीस, रोज़ाना सुबह खाली पेट उल्टा लटकने से लंबाई बढ़ना शुरू हो जाती है। नंबर बत्तीस, कभी भी ज़्यादा गर्म पानी से चेहरा ना धोए, इससे चेहरे पर झुर्रियाँ आने लगती है और चेहरे हमेशा समय से पहले ही बूढ़ा नज़र आने लगता है। नंबर तैंतीस, ज़्यादा चाय का सेवन करने से सीधा असर हड्डियों पर पड़ता है और हड्डियाँ गलने लगती है, जिससे हमें हड्डियों के दर्द, शरीर दर्द जैसी समस्या होने लगती है। इसलिए चाय का सेवन कम से कम करना चाहिए। नंबर चौंतीस, नहाने के बाद कान के पीछे सरसों के तेल से भीगी हुई रुई ज़रूर डालें, इससे सुनने की ताकत बढ़ती है। नंबर पैंतीस, रोज़ाना सुबह खाली पेट गर्म पानी पीने के बाद एक्सरसाइज करने से शरीर की कई बीमारियों से बचा जा सकता है और मोटापा कम करने में भी मदद करता है। नंबर सैंतीस, यदि आप घुटनों के दर्द से परेशान हैं तो थोड़ा नमक ले, उसे हल्का गर्म करके घुटनों पर सेकाई करें, इससे आपको बहुत आराम मिलेगा। नंबर सैंतीस, यदि आपको ज़्यादा कमजोरी महसूस होने लगे तो गुनगुने पा गुनगुने दूध में शहद डालकर पीना शुरू कर दें, इससे शरीर में जल्दी ताकत बढ़ती है। नंबर अड़तीस, यदि आप अदरक वाला पानी पीते हैं तो जमा हुआ खून चलने लगता है। नंबर उनचालीस, नीम के नीम के पत्तों का रस पीने से ज़िंदगी भर पेट के कीड़े नहीं होते हैं, पेट हमेशा साफ रहता है। नंबर चालीस, यदि जुकाम की समस्या है तो अनार के छिलकों की चाय बनाकर पी ले, इससे जुकाम जल्दी ठीक हो जाता है। नंबर इकतालीस, जो लोग सोते समय चेहरे चेहरा नहीं धोते हैं वह जल्दी बूढ़े नज़र आने लगते हैं। नंबर बयालीस, अक्सर सर्दियों में लोग कंबल में मुंह डालकर सोते हैं तो ऐसा करने से ऑक्सीजन की मात्रा कम होने लगती है, इससे सांस लेने में दिक्कत हो सकती है, इसलिए थोड़ा मुंह खोलकर सोए। आई हो आज की वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। ये एक सामान्य जानकारी थी जो मैंने आप तक शेयर की है। मेरे टिप्स को फॉलो करें और चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर।